हेलो स्टूडेंट्स, हमारा chapter number two varying lifestyle of animals ख़त्म हो चुका है, हम कंप्लीट रीड कर चुके हैं। अब हम इसके न्यू वर्ड्स पढ़ेंगे कि न्यू वर्ड्स जो हमें लर्न करने हैं, आपके वर्कशीट यही है, आपको ये <clears throat> new words learn and write करने हैं और ये थ्री क्वेश्चन आंसर राइट करने हैं, ये आपकी वर्कशीट है। हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स कौन से हैं? प्लांट ईटिंग एनिमल्स, ये आपको लर्न भी करना है, राइट भी करना है। हर्बीवोर्स प्लांट ईटिंग एनिमल्स मतलब जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं उन्हें हर्बीवोर्स कहते हैं। कार्निवोर्स फ्लैश ईटिंग एनिमल्स, जो मांस खाते हैं उन्हें कार्निवोर्स कहते हैं। Omnivores both plant and flesh eating animals मतलब जो प्लांट्स भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं उन्हें ओमनीवोर्स कहते हैं। Migration the movement of animals from one region to another, एक जगह से दूसरी जगह एनिमल्स का जाना फेवरेबल कंडीशन के लिए उसे क्या कहते हैं? माइग्रेशन। अब ये रिवाइज हो जाएगा यहाँ से चैप्टर के, हमने इस चैप्टर में क्या क्या रीड किया है। The surrounding in which animals grow and live is called environment. Environment का क्या है? जो हमारे चारों तरफ का एरिया है जहां हम रहते हैं उसे एनवायरनमेंट कहते हैं। Different animals differ in size, shape and other feature. जो अलग अलग एनिमल्स हैं उनका साइज, शेप और उनके गुण अलग अलग होते हैं। Different animals have different eating habits and they have mouth parts modified according to type of food they eat. मतलब अलग अलग एनिमल्स अलग अलग टाइप का फूड खाते हैं। जैसे हमने यहाँ पढ़ा कि प्लांट खाते हैं, सिर्फ मांस खाते हैं या दोनों खाते हैं। जो वो फूड खाते हैं उनके अकॉर्डिंग ही उनका माउथ है वो होता है अपना फूड के according. They have different mouth part, mouth part different होते हैं, टीथ अलग अलग होते हैं या बीक्स होती हैं। Animals move to get food and water to protect themselves from enemies and build their homes for resting and breeding. Animals move किस लिए करते हैं? फूड के लिए, वाटर के लिए और खुद को अपने एनिमीज से बचाने के लिए और खुद के घर बनाने के लिए ताकि वो रेस्ट कर सके, ब्रीडिंग मतलब बच्चे पैदा कर सके। Animals have different limbs for movement. Limbs मतलब उनके हाथ पैर जो फोर लिम्स होते हैं वो अलग अलग होते हैं। The limbs are modified according to their ways of movement. जो उनका चलने का तरीका है कि वो चलते हैं, तैरते हैं, उड़ते हैं, भागते हैं या जमीन पर रेंगते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही वो लिम्स हैं अलग अलग टाइप के होते हैं। Different animals have different breathing organs like lungs, gills, spiracles etcetera. अलग अलग एनिमल्स के अलग अलग सांस लेने के लिए अंग होते हैं, ब्रीथिंग ऑर्गन्स अलग होते हैं। जैसे ह्यूमन बींग्स लंग्स से लेते हैं, फिशेस गिल से लेती हैं, इंसेक्ट्स के स्पाइरेकल्स होते हैं। Animals migrate to other places. The movement by certain animals at certain time of the year to distant places called migration. Animals migrate करते हैं दूसरी जगह पर, मतलब बहुत सारे एनिमल्स एक साथ जाते हैं जब माइग्रेशन बोलते हैं, और वो माइग्रेशन करते हैं स्पेशल टाइम पे, स्पेशल जगह पे करते हैं, ठीक है।
तो आप और ये क्वेश्चन थ्री क्वेश्चंस हैं। What are features in the body of a bird which help it to fly? कौन से बर्ड बर्ड्स के वो फीचर हैं जो उसे उड़ने में हेल्प करते हैं? क्या हेल्प करते हैं कि एक तो उनके विंग्स होते हैं उड़ने के लिए, दूसरा उनकी होलो बोन्स होती हैं जो उनके शरीर को हल्का बनाती हैं जिससे वो उड़ सकते हैं, और उनकी जो विंग्स हैं वो चेस्ट मसल से अटैच होती हैं जो उनको विंग्स को ऊपर नीचे करने में हेल्प करती है। How many pairs of limbs do most of animals have? ज़्यादा एनिमल्स के कितने लिम्स होते हैं? फोर पेयर, टू पेयर्स होते हैं, मतलब फोर होते हैं। आगे वालों को क्या कहते हैं? फोर लिम्ब, और पीछे वालों को क्या कहते हैं? हिंड लिम्स कहते हैं। What help a turtle to swim? Turtle को तैरने में कौन हेल्प करता है? टर्टल के जो four paddle like paddle like जो लेग्स होती हैं उसकी फ्लिपर्स जैसी होती हैं, वो उसे तैरने में हेल्प करती हैं। तो आपको वर्कशीट में ये डेफिनेशन एंड ये थ्री क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। ये आपकी वर्कशीट होगी, ये सिर्फ रिवाइज करने के लिए है। Thank you.